नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Gyan Ganga में। दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको अपने प्रीवियस वीडियो में बताया था कि Computer क्या होता है और Computer में जो डेटा, जो वर्ड you अपन यूज़ करते हैं वो क्या होता है। तो दोस्तों, आप लोगों से मैंने दो क्वेश्चंस भी किया था अपने प्रीवियस वीडियो में कि सीपीयू का फुल फॉर्म क्या होता है। तो दोस्तों, सीपीयू का फुल फॉर्म जो है वो सेंट्रल Processing Unit होता है, ठीक है। और मैंने आप लोगों से एक दूसरा क्वेश्चन भी किया था कि Father of Computer जो है वो किसको बोला जाता है। तो दोस्तों, Father of Computer जो है वो Charles Babbage को बोला जाता है, ठीक है दोस्तों। दोस्तों, ये दोनों क्वेश्चंस का आंसर जो है वो मैं आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है लिखकर दे दूंगी, आप चाहे तो वहाँ से जाके एक बार और अच्छे से देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। दोस्तों, आज मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ कि Computer में Information वर्ड एक यूज़ होता है, वो Information क्या होता है। दोस्तों, कल मैंने आप लोगों को या फिर प्रीवियस वीडियो में मैंने आप लोगों को बताया था कि जो आपका डेटा होता है वो Information होता है, लेकिन वो Information बनता कब है हमने इस बारे में बात नहीं की थी। तो आज हम उसी बारे में बात करेंगे कि डेटा जो है Information उसको हम कब बोलेंगे। तो दोस्तों चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। दोस्तों, Information को हम हिंदी में सूचना कहते हैं, ठीक है। सूचना या Information आपको कहीं भी दिखे तो दोनों सेम चीज़ होती है, ठीक है। सूचना जो है वो किसी भी चीज़ के बारे में एक हमको मीनिंगफुल Information देती है, एक अर्थपूर्ण जानकारी जो है वो हमको देती है, जिसे सामान्य इंसान जो है वो समझ सकता है। जैसे कि किसी कक्षा में विद्यार्थियों की औसत उम्र एक सूचना है जो कि एक उपयोगी चीज़ है, जो कि हमारे काम में आने वाली चीज़ होती है। तो दोस्तों, ये हम Information बोलते हैं, जिसमें हमको एक मीनिंगफुल Information जो है मिलती है, एक मीनिंगफुल जानकारी जो है वो हमको मिलती है। दोस्तों, Computer में जब किसी कार्य को करने के लिए निर्देश दिए जाते हैं तो इस डाटा को प्रोसेस करके एक मीनिंगफुल रिजल्ट जो है वो दिया जाता है, जिसे हम सूचना कहते हैं, जिसे हम Information कहते हैं, ठीक है दोस्तों। मतलब ये हुआ कि Computer में जब किसी भी कार्य को करने के लिए निर्देश दिया जाता है, लाइक आप, मैं आपको एग्जाम्पल के थ्रू इस चीज़ को समझाती हूँ कि मान लीजिए आप कोई एप्लीकेशन लिख रहे हैं सिस्टम में बैठकर, Computer में बैठकर, ठीक है। तो आप उसको एक वर्ड फाइल में लिख रहे हैं, लेकिन जब तक आप उस चीज़ को लिख रहे हैं तब तक आप डेटा जो है वो फीड कर रहे हैं, डेटा जो है आप उसमें आ, मतलब इनपुट दे रहे हैं। लेकिन जब आपका एप्लीकेशन जो है वो पूरा बनकर रेडी हो जाएगा तो वो एक Information कहलाएगा, क्योंकि वो एक पूरी मीनिंगफुल जो है आपको जानकारी देगा।
ठीक है दोस्तों, तो आप इसको तब Information कहेंगे जब आपको वो एक मीनिंगफुल रिजल्ट जो है दे देगा। तो दोस्तों ये था आपका Information. अब दोस्तों मैं आप लोगों को एक और चीज़ बता देती हूँ कि डेटा और Information में क्या अंतर होता है, difference between data and information. ठीक है, तो दोस्तों सबसे पहला अंतर जो होता है, डेटा जो होता है वो मीनिंगफुल नहीं होता है, ठीक है, और अनप्रोसेस्ड जानकारी होता है, जबकि जो आपका Information होता है वो आपका एक मीनिंगफुल होता है और पूरी प्रोसेस्ड जो है आपकी जानकारी होती है। ठीक है, मैंने आपको एग्जाम्पल के थ्रू इस चीज़ को समझाया है, मेरे ख्याल से आप उससे इस चीज़ को ज़्यादा अच्छे से समझ पाए होंगे। दोस्तों इसमें दूसरा डिफरेंस जो है, डेटा को एक आम इंसान नहीं समझ सकता है, लेकिन सूचना Information जो होती है वो कोई भी आम इंसान जो है समझ सकता है उस चीज़ को। ठीक है, इसमें तीसरा जो डिफरेंस आप बोल सकते हैं कि डेटा जो होता है वो कम जो है यूज़फुल होता है, डेटा जो है वो हर किसी के यूज़ में नहीं आता है, लेकिन सूचना जो होती है, Information जो होती है वो हमेशा ही उपयोगी होती है। ठीक है, इसके बाद चौथा डिफरेंस जो है इसके बीच में, डेटा जो होता है वो आत्मनिर्भर होता है, लेकिन सूचना जो होती है वो डेटा पे डिपेंड होती है। ठीक है, तो ये आपका फोर्थ डिफरेंस हो गया। इसके बाद हम इसके फिफ्थ डिफरेंस की बात करते हैं। डेटा जो है इसका कोई भी निश्चित रूप नहीं होता है, लेकिन सूचना जो होता है उसका एक निश्चित रूप होता है, एक विशेष रूप में पाई जाती है। तो दोस्तों ये था आपका डेटा और सूचना में अंतर, डेटा और Information में डिफरेंस था आपका। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेरी हो, कोई भी आपका क्वेश्चन हो, तो दोस्तों कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझसे ज़रूर पूछिएगा। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। यदि आप हमारे चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा ताकि आपको ऐसे ही वीडियोस और भी आगे मिलते रहें। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching. नमस्ते।